Shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
सब कुछ अच्छे से मैंने रेडी कर दिया। चल अब तो तैयार हो, ब्राह्मण आते ही होंगे।
प्रणाम गुरुजी। आशी, ब्राह्मण गणों को भोजन परोस दो।
ये भोजन किसने बनाया?
जी हमारी बहू ने बनाया। इसकी तरफ से अगर कोई गलती हुई हो तो हम माफी मांगते हैं इसकी तरफ से।
हमारा मन बहुत प्रसन्न हुआ। आज से पहले इतना स्वादिष्ट भोजन हमने कभी नहीं खाया।
हम सबके लिए खीर लेके आते हैं।
रुक जाइए।
हमारे हाथों से माता अन्नपूर्णा को लेकर फेंक दिया है और इसकी सजा इसे जरूर मिलेगी। मैं इस घर को श्राप देता हूँ।
रुक जाइए।
सर ये पैकेट गुप्ता जी ने भेजा है, पूरे दस लाख हैं।
हाँ ठीक है, thank you.
Amit ji इतना कैश?
हाँ वो एक्चुअली कुछ पेमेंट्स करनी है तो हाँ Amrita एक काम करो, तुम इसे अलमारी में रख दो, हम कल बैंक में जमा करा देंगे।
जी हम रख के आते हैं।
बाबा।
हाँ बेटा।
वो मुझे ना कुछ पैसे चाहिए थे।
हाँ बोलना, कितने पैसे चाहिए?
वो दो।
हाँ हाँ दो हजार ये लो।
नहीं बाबा, दो हजार नहीं, दो लाख।
क्या?
वो एक्चुअली मुझे मेकअप कोर्स करना था।
बेटा अभी इतने पैसे हमारे पास है नहीं, सॉरी बेटा।
अभी तो पैसे आए और हम मना कर रहे हैं। क्या?
ए! बड़ों से जुबान चला ली, बदतमीजी कर ली। हाँ, आज के बाद इस घर में किसी पे धौस जमाई ना तो हम ऐसी धौस जमाएंगे कि तुम्हारे होश उड़ जाएंगे, समझी?
सॉरी दादी।
सॉरी।
अम्मा बैठिए आप।
बाबा ये आपकी फाइल।
हाँ बेटा।
दादी चाय?
हम नहीं पियेंगे, डॉक्टर ने मना किया है, हमें लीवर की दिक्कत है, लेकिन हम रोज छाछ पियेंगे। दिमागदारी करती हो तो करो, पर ये बीमारी मत दो।
आशी, दादी के लिए छाछ बना कर ले आओ।
जी काकी।
दादी,
पता था यही बवंडर करोगी।
दादी हमसे कोई गलती हुई क्या?
अरे करनी जा रही थी। हमरे यहाँ तो अपने हाथों से छाछ घोट घोट के बनाते हैं, बिलोई से बेलते हैं। ये जो मशीन में गुड़गुड़ा रही हो ना, ये छाछ हम नहीं पिएंगे। मशीन में छाछ बनाओ और उस छाछ के सारे गुण मिटाओ।
दादी ऐसा नहीं है।
ऐसा नहीं है। तू हमको सिखाएगी? हाँ, तू हमको सिखाएगी?
Amrita तो जरा देख लेना प्लीज।
ये कहाँ है बहुरिया? इसे अभी तक छाछ बनाना नहीं सिखाया तुमने।
मा, माफ कीजिए अम्मा। सॉरी दादी, हम हम हाथ से बना दें।
हम्म, ऐसे घोट घोट के छाछ बनाना, समझी? हम्म
काफी देर हो गई, अम्मा उसके पीछे पीछे वहां गई है, पता नहीं कहीं कोई बवाल ना खड़ा कर दें। Amrita की भी नहीं सुनेंगी।
हम्म
अम्मा ये क्या करवा रही हैं आप? उसकी हालत तो देखिए, अभी इतना बड़ा तप किया उसने, उसके हाथों में दर्द हो रहा है, देखिए कितने कितने लाल हो गए उसके हाथ।
हाथ पीले भी तो हुए। अब घर का काम औरत नहीं करेगी तो और कौन करेगा? औरत की किस्मत में ही लिखा है दर्द सहना, समझी? अब इतना सा दर्द नहीं सहेगी तो बच्चा कैसे जनेगी? रुक क्यों गई है? घोट, अच्छे से घोट, छाछ में से बुलबुले आने चाहिए। घोट।
सॉरी बाबा, अपने ही घर से पैसे चोरी कर रही हूँ, लेकिन क्या करूँ, आशी के ऊपर खर्च करने को आपके पास लाखों रुपए हैं, लेकिन मुझे देने के लिए दो लाख भी नहीं। पर मुझे तो चाहिए।
विद्या, तुम यहाँ क्या कर रही हो?
आ, कुछ नहीं माँ, वो मैं बस पेन लेने आई थी।
वाह बेटा, तेरी तबीयत तो ठीक है ना? नहीं मतलब विद्या और पढ़ाई की बातें।
वेरी फनी माँ। इससे पहले कि यहाँ कोई पैसे देख ले या बाबा को शक हो कि पैसे गायब हैं, मैं यहाँ से पैसे निकाल लेती हूँ।
अरे डिम्पी, कुछ चाहिए तुम्हें?
वो हम पानी पीने आए थे, हम ले लेते।
दादी को ये बुलबुले वाली छाछ बहुत पसंद आएगी, खुश हो जाएंगी।
हमारे होते हुए तुमसे कोई खुश हो जाए, ये तो हम होने नहीं देंगे। आशी, सुबह से हमारे पेट में ना बहुत गुरगुर हो रही है, हमें ना खट्टा खाने का भी बहुत मन कर रहा है। क्या?
हाँ वो यहाँ पे नींबू रख।
हाँ, हम नींबू ले लेते। आशी सॉरी, वो सुबह से हमारे पेट में बहुत अच्छी और ये हमने जानबूझ के, सॉरी, हमें माफ कर।
तुम तुम ठीक हो?
हाँ बस हमारे पेट
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
हे भगवान, ये कहाँ है?
सॉरी दादी, गलती से हमारे हाथ से फिसल गया।
अरे तू काहे नहीं फिसली? हाँ, एक छाछ बनाने के लिए कहा था, वो भी नहीं बना तुमसे, तो घर का बनाओगी? शादी कैसे निभाओगी? हमरे नल्ला को कैसे संभालोगी? कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम हमको इस घर से भगाना चाहती हो कि ये बूढ़ी चली जाए तो हमारा पीछा छूट जाए। अगर हमें तुम मारने वारने की साजिश तो नहीं कर रही? हाँ, अब भूल जाओ, हम यही रहेंगे और रोज छाछ पिएंगे। अब खड़े खड़े दीड बन के क्यों खड़ी हो? जाओ यहाँ से, जाओ। हे भगवान, कौन से नक्षत्र में ये बहाई थी हमारे लल्ला से? हे भगवान, कहते हैं छाछ सेहत के लिए रामबाण होती है, पर यहाँ तो दो दो बाण चल रहे हैं। हमारी दो बहू है, पर बहू कहे या नागिन, हर वक्त डसने में तुली हुई होती है। लगता है आज छाछ नहीं मिलने वाली है।
लीजिए दादी जी, छाछ पी लीजिए। सुबह हमने इसे अपने लिए बनाया था, अब वो भी अपने हाथों से डिलो के। लीजिए पी लीजिए। दादी, हम भी तो आपके लिए आशी जैसी ही है ना। अब हम बनाए या आशी बनाए, बात तो एक ही है। और देखिए इसमें तो बुलबुले भी है, आपको पसंद है ना? लीजिए पी लीजिए। ये क्या,
ये तो हमको पूछना चाहिए ना कि ये क्या है। घर की महारानी बहुरानी बनने का ख्वाब देख रही हो। ज्यादा ना उछलो मत, जिस काम के लिए तुमको यहां पर लाए ना वो करो बस।
अपना काम ही कर रहे थे हम,
अच्छा, दादी जी को छाछ देना, आशी के रास्ते में कांटे बोना, इस सब के लिए तुमको यहां पर लाए? नहीं ना, तुम्हारा बस एक ही काम है, सिड को बदनाम करना। सिड अभी अभी अपने कमरे में गया है, पता है ना तुम्हें क्या करना है। जाओ। गो।
क्या बात है, बड़ी जल्दी आपने पैसों का इंतजाम कर लिया।
आगे नहीं करेंगे। और हाँ, ये सोचना भी मत कि तुम दोबारा हमें ब्लैकमेल कर पाओगे। ये आखिरी बार है।
बिल्कुल आखिरी बार, इसके बाद बिल्कुल नहीं।
ये लो और अब दफा हो जाओ यहाँ से।
Thank you.
ये सब क्या कर रही हो? हाँ देखा मैंने, दादी की नजरों में महान बन रही हो ना। क्यों पड़ी हो आशी के पीछे?
क्योंकि उससे दिल जलता है हमारा। हर वक्त बस आशी का ख्याल। हम तो तुम्हें नजर ही नहीं आते, और नहीं तुम्हें ये नजर आता है कि हमारे कोख में तुम्हारा बच्चा है।
सिड, सिड हमारी बात समझो, हमें और हमारे बच्चे को तुम्हारी बहुत जरूरत है। प्लीज।
लगता है आपकी आंखें कमजोर हो गई हैं। ये आठ लाख है, दस लाख नहीं।
क्या बकवास कर रहे हो? मैंने खुद दस लाख रुपए रखे थे। ओहो, लगता है तुमने दो लाख यहां से भी चुरा लिए। और तुम कर भी क्या सकते हो?
अभी आपने देखा ही कहाँ है कि हम क्या क्या कर सकते हैं। बहुत नाज है ना आपको अपने बेटे पे। अब देखिए कैसे दुनिया के सामने आपके बेटे की करतूत सामने लाते हैं। जाइए, जाके देखिए अपने साहबजादे को अपने कमरे में क्या गुल खिला रहा है। जाइए।
डिम्पी छोड़ो मुझे।
नहीं सिड, हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे।
डिम्पी मैंने कहा छोड़ो मुझे।
नहीं, हम तुम्हें।
ये क्या सुन रहे हैं? इसकी कोख में तुम्हारा बच्चा है? सच है? बोलो लल्ला, जवाब दो, हाँ या ना? इसकी कोख में तुम्हारा बच्चा है? लल्ला जवाब दो।
दादी ये अब क्या कह रही है? वो बच्चा सिड का? ऐसा नहीं हो सकता है। अब
हाँ दादी, सिड भाई को तो हम कॉलेज से जानते हैं।
हाँ, सिड ऐसी गलत हरकत कभी किसी लड़की के साथ नहीं कर सकता।
हमारा दिल जानता है सिड ऐसा नहीं है। ये ये बच्चा सिड का नहीं हो सकता है। सिड सिड बोल दो ना, बोलो ना दादी को ये सब झूठ है। सिड सिड प्लीज बोलो दादी, ऐसा कुछ नहीं है। सिड बोलो ना कुछ, तुम बोलते क्यों नहीं हो?
हाँ बोलो सिड, बताओ सबको कि उस रात क्या हुआ था।
सिड सिड ये क्या बोले जा रही है डिम्पी? प्लीज कुछ बोलो ना, बोलो ना कि झूठ बोल रही है। सिड तुम चुप क्यों? बोलो उस रात को क्या हुआ था सिड? सिड प्लीज बोलो उस रात को क्या हुआ था?
आशी मुझे नहीं याद उस रात क्या हुआ था।
तुम्हें याद हो या ना हो, लेकिन हमें सब याद है। उस रात जो भी हुआ उसकी निशानी, उसकी निशानी ये बच्चा है।
ये इस बच्चे का बाप है और तू इस बच्चे की माँ। तो चलो आज हम फैसला कर ही देते हैं कि बचपन में जो हुआ था लल्ला के साथ उसे भूल जाते हैं। जवानी में लल्ला ने ये लड़की को चुना है, तो अब बचपन की शादी को खारिज कर देते हैं।
अम्मा, अम्मा आप, आप ये क्या कह रही हो? आशी ने बचपन से लेकर आज तक सिद्ध की पत्नी होने के सारे धर्म निभाए और आप ये, ये, ये क्या, क्या कह रही हो आप ये?
हम कुछ नहीं कर रहे हैं, जो कुछ भी कर रहा है तुम्हारा बिटवा राम कर रहा है। अरे इससे पूछ, शादीशुदा होते हुए भी इसने डिम्पी के साथ ये सब काहे किया? हाँ, है कोई जवाब? अब तो रास्ता एक ही है, डिम्पी और इसके कोख में पल रहे बच्चे को ये अपनाए, पिछले का सब भूल जाए कि इसके कोख का बच्चा इस घर का चिराग है और अब ये परिवार इस चिराग को अपने घर में जलाए। और तुम आशी से अपने सारे रिश्ते तोड़ के इस बच्चे की मां से रिश्ता जोड़ लो।
लेकिन दादी ये
बस जो बोल दिया सो बोल दिया। सब लोग आंख कान बुद्धि खोल के सुन लो, आशी के साथ सारे रिश्ते तोड़ के इस डिम्पी से तुम्हें ब्याह करना होगा।
सिड वी का भाई है और वी नहीं चाहती कि उसकी शादी किसी एल एस से हो, बोले तो लो स्टेटस। लेकिन आशी, तुम्हारी वजह से मेरी शादी टूटी थी, आज तुम्हारी टूट गई।
विद्या दी आप
अब वी खुश हुई। अब तुम्हें पता चलेगा प्यार को खोने का दर्द, उसे खोने का एहसास।
बहुरिया, पंडित जी को बुलाओ और इनकी शादी का मुहूर्त निकलवाओ।
अम्मा जी, इतना बड़ा फैसला लेने से पहले एक बार आप सोच तो लिया।
हमारी सोच पे टोच नहीं है बहुरिया, वक्त निकल गया है। हमरे घर का चिराग इसके पेट में पल रहा है।
अम्मा कैसी बात कर रही हो? सिद्ध आशी से प्यार करता है।
प्यार के पकौड़े तलेगा जब बच्चा किसी और से जन रहा है तो जिसका बच्चा उसी के लिए जिम्मेदारी, और जिम्मेदारी के सामने प्यार के फूल नहीं खिलते, समझे? जिसका जो हक है उसी को मिलेगा। जो बोल दिया सो बोल दिया।
आशी,
तो अब बचपन की शादी को खारिज कर देते हैं और तुम आशी से अपने सारे रिश्ते तोड़ के इस बच्चे की मां से रिश्ता जोड़ लो।
सिद्ध आशी से प्यार करता है।
प्यार के पकौड़े तलेगा जब बच्चा किसी और से जन रहा है।
इस बार हम हम एक अच्छा सा मुहूर्त निकलवाएंगे और तुम दोनों का पुनर्विवाह करवाएंगे।
Aashi, Aashi I am sorry. Aashi मुझे मुझे नहीं पता। आशी मुझे माफ कर दो please. Aashi I am sorry. Aashi, Aashi मुझे नहीं पता वो।
सिड बस बस एक बार कह दो, एक बार कह दो कि ये सच नहीं है। हमारा दिल नहीं मानता कि तुमने डिम्पी के साथ, हमें विश्वास नहीं होता है सिड कि कि सिड वो तुम्हारा बच्चा है, नहीं है ना? बोल दो सिड, एक बार बस बोल दो, तुम जो कहोगे हम वो मानेंगे। बोल दो सिड, बोल दो कि वो बच्चा तुम्हारा नहीं, प्लीज बोल दो सिड।
तो आशी को छोड़कर डिम्पी से शादी कर रहा है, कैसे यार? प्यार करता है ना तो आशी से।
हुक्म का एक काम भी हमारे पास है, जितनी बार पत्ता फेंकेंगे बाजी हम ही जीतेंगे और उसके बाद होगा वो धमाका जो हम यहाँ करने आए हैं।
हमें माफ कर दे बेटा, हमने तुम्हारी माँ को वचन दिया था कि हम तुम्हारी जिम्मेदारी उठाएंगे, लेकिन
लेकिन आशी हमारे लिए पराया धन है। अब इस धन को तुम घर पे रखो, बाहर निकालो, इससे हमें कोई मतलब नहीं।
हम चाहे कहीं भी चले जाएं, हमारे पिता आप ही रहेंगे बाबा।